नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, इस सीजन में खासकर गन्ना जीरो दो सौ अड़तीस वैरायटी में चोटी बेदक या सुंडी इस कदर ज़्यादा मात्रा में लगी है कि वह कीटनाशकों के प्रयोग करने पर भी उन पर कोई भी असर नहीं हो रहा है और यह गन्ना पेड़ी व पौधा दोनों में समान मात्रा में हमको दिखाई पड़ रही है, जबकि इन शुरुआती दिनों में गन्ना पौधे में यह दिखाई नहीं देती, बल्कि गन्ना पेड़ी में ही यह दिखाई देती है, लेकिन इस सीज़न में यह गन्ना पौधे में भी काफ़ी मात्रा में दिखाई दे रही है। और किसानों के कमेंट आ रहे हैं कि हमने क्लोरोप्रोफेनोफोस, वर्टाको, फटेरा या अलग भी किसी दवाई का प्रयोग किया है, लेकिन ये नहीं मर रही, इन पर कोई भी असर नहीं हो रहा है। यहाँ तक कि फेराडोन से भी इस पर कोई असर नहीं हो रहा है, ऐसा भी किसान कह रहे हैं। तो मैंने इस पर काफ़ी रिसर्च की और मैं आपको दो टेक्निकल ऐसे बताने वाला हूँ जिनका प्रयोग करने से यह एकदम फुर हो जाएगी और आपको गन्ना पौधा या पेड़ी में दिखाई भी नहीं देगी। मेरे प्यारे किसान भाइयों, यदि अभी तक आपने ए फोर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब कर दें। तो किसान भाइयों, मैं बता रहा हूं कि दो टेक्निकल हैं, इनमें पहला है फेंथोएट 50 परसेंट ई सी और ये लिक्विड आता है, इसकी आपको 500 सौ एम एल मात्रा लेनी है। और जो दूसरा टेक्निकल है वो है वर्टिसिलियम क्लामाइडोस्पोरियम एक परसेंट डब्ल्यू पी, यानी कि ये पाउडर रूप में आता है और इसे आपको 500 ग्राम लेना है। इन दोनों को आपको मिक्स करके 250 लीटर पानी में घोल बना लेना है और एक एकड़ में इसका आपको स्प्रे कर देना है। किसान भाइयों, ये कई कंपनी की आती है, जैसे कि ये फैनथोएट है, फैंडाल 50 परसेंट ई सी के नाम से आती है, तो ये अन्य कंपनियों को भी आ, आपको मिल जाए तो वो भी ले ले, बस आपको ये दो सोल्ट ध्यान रखने हैं, एक ये लिक्विड आएगी और दूसरा जो है ये पाउडर रूप में आएगी। तो इसका आपको पैर चिपकते समय गन्ना पौधा या पेड़ी जिसमें भी ये चोटी बेदक या सुंडी आपको नज़र आए उसमें आपको स्प्रे कर देना है। और यदि आपको लगे कि गन्ना पौधे में नमी नहीं है, पैर नहीं चिपक रहे हैं और सूखा पड़ा है, तो उसमें आप यदि स्प्रे करना चाहें तो स्प्रे करने के तुरंत बाद पानी लगा दें तो ये असर दिखाएगी और फिर आपको गन्ना खेत में सुंडी या चोटी बेदक रोग बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा, एकदम से ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि ये दोनों ही टेक्निकल बहुत ही हैवी टेक्निकल हैं और इनका आप सावधानी पूर्वक प्रयोग करें तो फिर आपके गन्ना खेत में सुंडी आपको नज़र नहीं आएगी। साथ ही साथ आपको एक बात का और भी ध्यान रखना है कि यदि गन्ना पौधा है तो उसकी खुदाई व जुताई करने के बाद सूखा खेत काफ़ी दिनों तक न छोड़ें, तो भी ये सुंडी जो है और चोटी बेदक है ये काफ़ी मात्रा में बढ़ जाता है। तो आप खुदाई व जुताई करने के अगले दिन बाद ही जब आपको लगे खरपतवार सूख गया है तो उसमें पानी चला दें और एक और पानी उसमें जल्दी ही लगा दें, तब उसमें आपकी जो ये समस्या है उसका समाधान तुरंत हो जाएगा, क्योंकि ये दो बहुत ही हैवी टेक्निकल मैंने आपको बताए हैं। किसान भाइयों, चोटी बेदक या सुंडी के अलावा भी कोई भी कीट गन्ने के अंदर लगा हो तो भी ये दोनों टेक्निकल उसको ख़त्म कर देंगे। इसके अलावा यदि गन्ने के बाहर भी कोई टिड्डी है या कीट पतंगे हैं, उनको भी ये नहीं बख्शेंगी, उनको भी एकदम से ख़त्म कर देंगी। फिर मिलते हैं ताज़ा अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।